प्रेज the Lord. आप सबको जय मसीह की। मैं परमेश्वर का धन्यवाद देता हूँ आज की सुबह दिखाने के लिए। और आज विशेष दिन है क्योंकि आज वर्ष 2022 का 10वां महीना शुरू हो चुका है। 9 महीने परमेश्वर ने सुरक्षित गुजारे, कोई चिंता परेशानी नहीं आई, कोई अकस्मात घटना हमारे साथ ऐसी नहीं गुजरी जिससे हम परेशान हो जाते। प्रभु ने हमें सही सलामत रखा, जीवित रखा, इसके लिए हम परमेश्वर को कोटि कोटि धन्यवाद दें। Praise the Lord. और मैं आपका दोस्त Pastor Raj Massey एक नया संदेश लेकर आपके सम्मुख उपस्थित हूँ। और मैं गुजारिश करता हूँ कि पूरा संदेश सुनिएगा, क्योंकि कल मैंने मन के बारे में बताया था कि हम अपने मन की बातें ना कहें, अपने मन से बात करें हम, क्योंकि मन हमें बहुत भटकाता है। जैसे कि हमने पढ़ा था यिर्मयाह 17 अध्याय के 9 और 10 पद में, तो मन तो सब वस्तुओं में अधिक धोखा देने वाला होता है। और लिखा है कि इसमें असाध्य असाध्य रोग लगा, यानी कि लाइलाज बीमारी है इसमें, ये ठहरता नहीं है कहीं। तो इस मन की खोजबीन कौन करता है? परमेश्वर करता है। तो कल मैंने इस वचन को शेयर किया था, तो यहूदा इस्करियोती की बात आई कि यहूदा इस्करियोती अगर अपने मन से बातचीत कर लेता उस समय, क्योंकि शैतान ने उसके मन में डाल दिया था कि यीशु मसीह को पकड़वाए, क्योंकि शैतान ने कौन सा बीज उसके अंदर डाला था? लालच का बीज, जैसे दाऊद के अंदर व्यभिचार का बीज डाल दिया था। तो उसको, यहूदा इस्करियोती को शैतान ने यूज़ किया। और हम जानते हैं ये बात, क्योंकि एक बहन ने कमेंट्स में लिखा भी है कि यहूदा इस्करियोती तो उद्धार की योजना में शामिल था, अगर वो अपने मन से बात कर लेता तो फिर ये कैसे पूरा होता। तो मैं एक बात अच्छी तरह से जानता हूँ कि परमेश्वर अपना काम अच्छी तरह से करवा लेता है। हम मूसा के विषय में जानते हैं कि मूसा ने वो काम किया जो परमेश्वर जानता था। परमेश्वर जानता था कि ये करेगा, इसलिए परमेश्वर ने उसको बुलाया और मिस्र में भेजा कि वो उसकी प्रजा को निकाल कर लेकर आए। और बहाने बनाए, चार बहाने बनाए मूसा ने वहाँ पर कि मैं बोलने में भद्दा हूँ, मैं वहाँ क्या जवाब दूंगा, इस तरह से उसने चार प्रकार के बहाने बनाए। लेकिन चारों बहानों को परमेश्वर ने क्या कर दिया? निगलेक्ट कर दिया, अलग कर दिया और उसे हारून के साथ भेज दिया मिस्र। वहाँ से वो निकाल कर लेकर आया। लगभग लगभग 25 लाख लोग थे, लेकर आया, उनके साथ रहा और उनके उनकी अगुवाई करता रहा। एक बार क्या हुआ, वो लोग बुड़बुड़ाने लगे, प्यासे थे, तो ये परमेश्वर ने कहा कि जो चट्टान है उससे बातें कर और वो तुझे पानी देगी। लेकिन उसने क्या किया, दो बार लाठी मार दी उस चट्टान पर। जबकि संत पौलुस बताते हैं कुरिन्थियों की पत्री में कि वो लाठी, सॉरी, वो चट्टान कौन थी? वो चट्टान प्रभु यीशु मसीह थे। परमेश्वर को ये बात अच्छी नहीं लगी और परमेश्वर मूसा से नाराज़ हो गए। यही एक कारण था कि मूसा को कनान देश परमेश्वर ने नहीं भेजा। काम ले लिया पूरा, लेकिन उसे कनान देश नहीं भेजा, उसे पहाड़ पर ले गया और उसे दिखा दिया सब कुछ कि देख यहाँ से देख ले, लेकिन तू वहाँ जा नहीं पाएगा। जबकि वो बिल्कुल बलशाली था। व्यवस्था विवरण इकतीस अध्याय में हम पढ़ सकते हैं। 120 साल तक वो जिया और उसकी ना तो आंखें धुंधली हुई ना उसका पौरुष घटा था, वो बिल्कुल सही था। परमेश्वर ने कहा नहीं, तू कनान देश नहीं जाएगा क्योंकि तू एक गलती कर चुका है। तो कहने का मतलब ये है कि परमेश्वर तो कुछ भी कर सकता है। भजन संहिता एक सौ पंद्रह उसके तीन पद में लिखा है कि हमारा परमेश्वर तो स्वर्ग में है, उसने जो चाहा वही किया। तो यहूदा इस्करियोती को अगर परमेश्वर ने अपनी योजना में शामिल किया था तो परमेश्वर की योजना में शैतान भी शामिल था, शैतान भी शामिल था। इसीलिए शैतान ने क्या किया, यीशु मसीह को क्रूस पर चढ़वाया, और ये जरूरी था। तो परमेश्वर तो कुछ भी कर सकता है। यीशु मसीह ने कहा कि तुम क्या बातें करते हो, परमेश्वर तो अब्राहम के लिए पत्थरों से भी संतान पैदा कर सकता है। तो परमेश्वर तो कुछ भी कर सकता है, हम उसके ऊपर सवाल उठा नहीं सकते। लेकिन एक मैंने एक बात कही थी, वो प्रचार करने का एक तरीका है कि हम अपने मन से बातचीत करें, हम अपने मन से बातचीत करें। और जब हम अपने मन से बातचीत करते हैं तब हम बहुत सी बातों से बच जाते हैं, पाप करने से बच जाते हैं, गुनाह करने से बच जाते हैं, गलती करने से बच जाते हैं, अपराध करने से बच जाते हैं, विरोध करने से बच जाते हैं, और हमारे जीवन में तब परमेश्वर कार्य करता है। Praise the Lord. तो मैं आपका दोस्त Pastor Raj Massey आपके सम्मुख उपस्थित हूँ। इसी संदर्भ में हम थोड़ा सा और आगे बढ़ेंगे, मन के बारे में आज और जानेंगे, उसके बाद मैं समाप्त करूँगा। तो बने रहिएगा मेरे साथ, पूरा संदेश सुनिए और उसे फिर शेयर ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि मन से बात करना बहुत ज़रूरी है। अगर आपने मन से बात नहीं की तो आपका मन आपको भटकाता रहेगा। Praise the Lord. मेरा एक और चैनल है जिसका नाम है ट्रू पल्स, और उसमें एक छोटे छोटे से सवाल आते हैं, मैं उनके जवाब देता हूँ। पाँच पंद्रह सेकंड में उनके जवाब आप देख लेते हैं। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उसे क्लिक कीजिए और आज का सवाल जान लीजिए। आज का सवाल क्या है कि संत पौलुस ने भी एक व्यक्ति को जीवित किया था, उसका नाम क्या है, वो कौन है जिसको संत पौलुस ने मरे हुए को जीवित कर दिया था, वो कौन है, वो आप जान लीजिए। अगर आप जानते हैं तो लिख दीजिए कमेंट सेक्शन में, अगर नहीं जानते तो डिस्क्रिप्शन में जाइए, सबसे ऊपर आपको लिंक मिलेगा आज के वीडियो का, और उसे क्लिक कीजिए और पंद्रह सेकंड में जानिए कि वो व्यक्ति कौन था, वो जवान कौन था। Praise the Lord. मेरे साथ शामिल हो जाइए परमेश्वर की इस मुहिम में जो परमेश्वर ने मुझे दी है कि जिद है सच को फैलाने की, जिद है परमेश्वर के वचन को सच्चाई से फैलाने की, ना किसी का विरोध, ना किसी पे क्रोध, सिर्फ और सिर्फ सच्चाई का प्रचार। Praise the Lord. एक छोटी सी प्रार्थना करके आज के वचन को मैं शुरू करूंगा। प्रभु जी, मैं धन्यवाद देता हूं आज के सुंदर समय के लिए तूने दिया है। प्रभु जी, आज का एक नया महीना तूने हमें दिया ताकि हम तुझे धन्यवाद दे सकें। इस पूरे महीने हमारे साथ रहना प्रभु, हमारी अगुवाई करना, अपनी महिमा के लिए, अपने नाम के लिए हमें इस्तेमाल करना। मैं प्रार्थना करता हूँ प्रभु जी, आज के इस वचन को शेयर करने मेरी मदद सहायता कर, मेरे होठों को, मेरे दिल दिमाग को छूकर ब्लेस कर, मेरी आत्मा और मेरा शरीर तेरे ही कब्जे में रहे, ताकि बोलने वाला मनुष्य नहीं बल्कि तेरा आत्मा हो। जितने भी लोग इस वचन को देख रहे हैं, सुन रहे हैं, उन सब पर मैं तेरी आशीष बोलता हूँ। हर एक को आशीषित कर, हर एक की रोग, बीमारी, चिंता, परेशानियां, दुख, तकलीफें, लड़ाई झगड़े, तफरके, मनमुटाव, बांझपन प्रभु जी, कर्जे और नशे लोगों के घरों से दूर कर दे प्रभु। धन्यवाद देता हूँ प्रभु, तूने मेरी प्रार्थना को सुन लिया। प्रभु यीशु के नाम से मांगता हूँ, आमीन। Praise the Lord. तो यहाँ पर एक नंबर मैंने दिया है, बहन रेखा का है, तो यहाँ पर आप कॉल कीजिए। कल मैं एक वीडियो डालने वाला हूँ जिसमें बहुत सारी गवाहियाँ हैं। इतनी गवाहियाँ आ रही हैं, लोग तुरंत चंगाइयाँ पा रहे हैं, उनके जीवनों में काम हो रहे हैं। तो ये प्रार्थना आप करवाइए, बहन रेखा है, इनका नंबर है, फ़ोन कीजिए। ये बहन प्रार्थना करेगी, आत्मिक लेडीज़ है, प्रार्थना योद्धा हैं और ऐसे बड़े-बड़े काम प्रभु कर रहा है कि जिन्हें देखकर अचंभा होता है। ये वीडियोस मैं आपके सम्मुख लेकर आऊँगा अगले हफ्ते। तो आइए आज के वचन को शुरू करते हैं। और आज का जो वचन है वो कल जो वचन मैंने दिया था मन के विषय में, उससे थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे हम, और मैं आपका ज़्यादा समय नहीं लूँगा कि लेकिन वचन को ज़रूर सुनिएगा। तो हम देखते हैं कि कल हमने देखा था कि, अ, सबसे अधिक अपने मन की रक्षा कर, क्योंकि जीवन का मूल स्रोत, बेस, जड़ यही है। ये मन जो है ये हमें भटका कर रखता है। तो हमें क्या करना है, अपने मन से बातचीत करनी है। अगर मन कहता है कि आज हम कुछ दूसरा काम कर लें, आज बाइबल नहीं पढ़े, रोज़ तो पढ़ते हैं, अगर आज नहीं पढ़ेंगे तो क्या होगा, हम अपने मन से बात करें। क्यों भाई, भोजन भी तो रोज़ करते हो, आज नहीं करोगे तो क्या होगा। मन हमें कहेगा कि संडे है, चलो आज कुछ घर का काम कर लेते हैं। मन से बातचीत करें और उससे कहें घर के काम तो होते रहते हैं, लेकिन पहला काम तो क्या है, परमेश्वर के साथ समय बिताना। इसी तरह से बहुत सारी बातें हैं जो मन हमें, हमें घुमाता रहता है, घुमाता रहता है। एक वचन मैंने आपके साथ शेयर किया था कल, और वो वचन है भजन संहिता 86 अध्याय और उसका 4 पद। यहां पर इस प्रकार से लिखा है, अपने दास के मन को आनंदित कर, क्योंकि हे प्रभु मैं अपना मन तेरी ही ओर लगाता हूँ। तो जब हम अपने मन को परमेश्वर की ओर लगाते हैं, जब हम अपने मन को परमेश्वर की उपस्थिति में लेकर चलते हैं, जब हमारे मन में परमेश्वर का वचन चलता रहता है। मैं आपको एक अपने बारे में एक बात बताता हूँ, बहुत महत्वपूर्ण है, आप ज़रूर सुनिएगा और आप इसे अपने जीवन में कार्यान्वित भी कीजिए, इसे ऐसा कीजिए जैसा मैं करता हूँ। मैं आपको बताता हूँ आपको करना क्या है। जब मैं किसी मीटिंग में जाता हूँ और मुझे वहाँ पर बुलाया गया है किसी प्रीचिंग के लिए, तो उस समय चाहे मैं किसी भी विकल्प में जा रहा हूँ, चाहे मैं ऑटो में हूँ, कैब में हूँ, चाहे मैं मेट्रो में हूँ, चाहे मैं किसी भी साधन से मैं अगर मैं वहाँ जा रहा हूँ, चाहे मैं पैदल भी जा रहा हूँ, तो मैं करता क्या हूँ, घर से निकलने से पहले मैं बाइबल को खोल कर वो वचन लेता हूँ जो परमेश्वर मुझे देता उसी समय, और उसे मैं अपने यहाँ पर रख लेता हूँ। ये दिमाग में इस वचन को जब हम लेकर जाते हैं इस मन, मन में, तो ये वचन क्या करता है, घूमता रहता है, घूमता रहता है और बाइबल में हमें लेकर जाएगा, वहाँ पर लेकर जाएगा। और वहाँ पर बहुत सारे, बहुत सारे वर्सेस हैं, बहुत सारी आयतें हैं जो उससे रिलेटेड होती हैं, उस वचन से जुड़ी होती हैं, और वो हमारे दिमाग में चलती रहेगी कि हाँ यहाँ पर ये लिखा है, यहाँ पर ये लिखा है। और वो एक बहुत ही पावरफुल जो संदेश है वो हमारे दिमाग में तैयार हो जाएगा। और फिर जब हम वहाँ पर खड़े होते हैं प्रचार करने के लिए, बाइबल खोलते हैं, तो क्या होता है कि बोलने वाला फिर मनुष्य नहीं होता, फिर परमेश्वर का आत्मा होता है। हम फ्लोइंग बोलते हैं और उसके बाद लोगों के जीवन में काम भी होता है। उस वचन के द्वारा लोगों के जीवन बदल जाते हैं। तो इस वचन को हमने क्या करना है, हमने अपने दिमाग में रखना है, ताकि ये वचन जो हमारे दिमाग में अगर रहेगा तो इस दिमाग में कोई फालतू बात आएगी ही नहीं, आएगी ही नहीं। क्योंकि हाँ, यहाँ पर लिखा है कि अपने दास के मन को आनंदित कर, क्योंकि हे प्रभु मैं अपना मन तेरी ही ओर लगाता हूँ। अब दाऊद ने इस भजन को लिखा है, लेकिन दाऊद एक बात अपने मन के विषय में हमें बताता है। जब दाऊद व्यभिचार में फंस गया, उसके बाद उसने पश्चाताप किया। भजन संहिता इक्यावन अध्याय, उसका पश्चाताप, उसने पश्चाताप किया अपने पाप से और परमेश्वर ने उसको क्षमा भी कर दिया। हम देखते हैं भजन संहिता 103 अध्याय, यहां पर दाऊद क्या कहता है, ध्यान से सुनिएगा। वो कहता है कि हे मेरे मन, यहोवा को धन्य कह। अब मन के काम शुरू हो चुके हैं। जब हम अपने मन को परमेश्वर की ओर लगाते हैं, जब हम अपने मन से बातचीत करते हैं, उससे कहते हैं कि भाई ये काम तो गलत है यार, परमेश्वर ने मना किया इसको करने के लिए, ये तो आज्ञा है परमेश्वर की कि ऐसा नहीं करना है हमें।
और फिर भी तू मुझे उस साइड लेकर जा रहा है, फिर भी तू मुझसे व्यभिचार करवा रहा है, फिर भी तू मुझसे गालियां दिलवा रहा है, फिर भी तू मुझसे कड़वा, मेरे अंदर कड़वाहट पैदा करके मेरे परिवार में कलेश करवा रहा है, फिर भी तू मेरे अंदर ऐसी बातें डाल रहा है कि मैं दूसरों से विरोध करूं, दूसरों का विरोध करूं, दूसरों से लड़ाई झगड़े करूं, गालियां दूं उनको। तू मेरे अंदर नशे करने की आदत को डाल रहा है कि कोई देख तो रहा नहीं है, चलो आज थोड़ी सी पी लो, एक गुटखा ही खा लो। ये मन हमें इस तरह से भटका के रखता है। तो हम अपने मन से बातचीत करें। जब दाऊद ने अपने मन से बातचीत की तो वो समझ गया कि गलती मेरी है, उसने पश्चाताप किया। और उसके बाद दाऊद लिखता है भजन संहिता 103, वो कहता है कि हे मेरे मन यहोवा को धन्य कह। अब इस मन के जो काम है, जब हम मन से बातचीत करना शुरू करेंगे तो सबसे पहला काम हम यही करें जो दाऊद ने किया है। उसने कहा कि हे मेरे मन तू यहोवा को धन्य कह और किसी को नहीं। और लिखा है कि और जो कुछ मुझ में है वो उसके पवित्र नाम को धन्य कहे। जो कुछ मुझ में है, क्या है मुझ में? मेरे अंदर जान है, मेरे अंदर प्राण है, मेरे अंदर जुबान है, मेरे अंदर ताकत है, मेरे अंदर समझ है, बुद्धि है, ज्ञान है। ये सब बातें मिलकर परमेश्वर को धन्य कहते रहे और किसी को नहीं, और किसी बातों में इन बात, इन, इन चीज़ों को ना लगाएं। ये दाऊद हमें सिखाता है, यहाँ पर सीखने वाली बात है। वो कहता है कि हे मेरे मन तू यहोवा को धन्य कहे क्योंकि वो धन्य प्रभु है। और लिखा है कि और जो कुछ मुझ में है वो उसके पवित्र नाम को धन्य कहे। फिर दोबारा कहता है हे मेरे मन यहोवा को धन्य कहे और उसके किसी उपकार को ना भूलना। किसी उपकार को ना भूलना। हम तो भूल जाते हैं उसके उपकार को। कोई मनुष्य अगर हमारे परेशान कर दे, हम किसी प्रॉब्लम में पड़े हैं और किसी मनुष्य ने हमें वहाँ से निकाल लिया और वो कहीं मिल जाए तो हम हाथ जोड़कर खड़े हो जाते हैं, भाई अगर आप नहीं होते तो हम तो वहाँ पर बड़े परेशान थे, हमारी तो कुछ, हमारे साथ तो कुछ भी हो जाता, हम आपका एहसान ज़िंदगी भर नहीं भूलेंगे। मनुष्य के साथ हमारा ये व्यवहार है, लेकिन परमेश्वर के साथ रोज़ सुबह हम उठते हैं, हम देखते हैं सूरज निकला हुआ है, बाहर पंछी चहचहा रहे हैं, हवाएं चल रही हैं ठंडी। कौन करता है? ये परमेश्वर। ये उसका उपकार है, ये उसका एहसान है, ये उसकी वो बातें हैं जिसका हमें धन्यवाद देते रहना है। वो कहता है हे मेरे मन यहोवा को धन्य कहे और उसके किसी उपकार को ना भूलना। उसके किसी भी उपकार को, यानी कि वो जो काम हमारे जीवन में करता है, सबसे पहला काम क्या करता है कि वो हमें जीवित रखता है। जब हम सुबह उठें तो सबसे पहले परमेश्वर को धन्यवाद दें, प्रभु तेरा धन्यवाद कि तूने मुझे जीवित रखा और आज का दिन दिखाया। क्योंकि कितने लोग सोते के सोते रह जाते हैं, वो उठते नहीं हैं। हम अपने मन से बातचीत करें जैसे दाऊद यहाँ पर कर रहा है। वो कह रहा है कि हे मेरे मन यहोवा को धन्य किया, क्यों व्यर्थ की बातें सोच रहा है, क्यों व्यभिचार की ओर मुझे लेकर जा रहा है, क्यों नशे की ओर मुझे लेकर जा रहा है, क्यों मेरे मन में गंदगी डाल रहा है, क्यों मुझे परेशान कर रहा है, इस शरीर पर क्यों कलंक लगा रहा है मेरे मन, तू सिर्फ यहोवा को धन्य कह।
सिर्फ यहोवा को धन्य कह। और लिखा है तीन आयत में, वही तो तेरे सब अधर्म को क्षमा करता है। अपने मन से बातचीत करते हुए दाऊद क्या बातें कर रहा है, यहाँ पर ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहले वो कहता है कि हे मेरे मन, तू यहोवा को धन्य कह। बस इसके अलावा कोई काम है ही नहीं तेरे लिए। सिर्फ यहाँ पर एक धन्यवादी डालने परमेश्वर की, प्रभु तेरा धन्यवाद। हमारा जो रूम है यहाँ पर दरवाज़ा है एक, बाहर खोलें तो बालकनी है और आगे बहुत बड़ा पार्क है। वहाँ पर बहुत सारे लोग सुबह आकर टहलते हैं। मेरे पास टाइम नहीं होता कि मैं जाकर टहलूँ, क्योंकि मेरे पास बहुत सारा काम होता है। तो मैं सबसे पहले सुबह उठकर क्या करता हूँ, फ्रेश होकर मैं बाहर जाकर सबसे पहले मैं परमेश्वर को धन्यवाद देता हूँ। कहता हूँ कि प्रभु तेरा धन्यवाद कि तूने आज के दिन हमें दिखाया है। ये प्रतिदिन की मेरी कार्यप्रणाली में है, रोज करता हूँ मैं, रोज प्रभु को धन्यवाद देता हूँ क्योंकि उसने मुझे जीवित रखा है। ये एक आदत अपनी बना लें कि रोज सुबह उठकर कहें प्रभु तेरा धन्यवाद। अगर आज आपने नहीं कहा है तो अभी हाथ उठा लीजिए और कहिए प्रभु तेरा धन्यवाद, परमेश्वर तेरा धन्यवाद कि तूने मुझे जीवित रखा। Praise the Lord. अगर हम जीवित हैं तो समझ लीजिए प्रभु यीशु मसीह हमारे अंदर है। क्यों? क्योंकि प्रभु यीशु मसीह ही तो जीवन है। लिख दीजिए कमेंट सेक्शन में, प्रभु तेरा धन्यवाद कि मैं जीवित हूँ। Praise the Lord. तो दाऊद अपने मन से बातचीत करते हुए क्या कहता है कि हे मेरे मन, तू यहोवा को धन्य कह और जो कुछ मुझ में उसके पवित्र नाम को धन्य कहे। हे मेरे मन, यहोवा को धन्य कहे और उसके किसी भी उपकार को ना भूलना। वही तो तेरे सब अधर्म को क्षमा करता है। जो हमारे अधर्म को क्षमा करता है, क्या हम उसको इस मन में ना रखें? हम व्यर्थ की बातें अपने मन में रखें, हम उसको धन्य कहें। दूसरी बात, और तेरे सब रोगों को चंगा करता है। सब रोगों को, कैसा भी रोग हो। मैंने, आपने मेरी गवाही सुनी होगी, <clears throat> 1989 में मेरी डेथ हो गई थी, मैं मर चुका था, लेकिन प्रभु यीशु मसीह ने मुझे जीवित किया। लिखा है वही तो तेरे सब रोगों को चंगा करता है। यीशु मसीह ने मुझे चंगा कर दिया। जबकि डॉक्टरों ने कहा था कि आपको पेस मेकर लगेगा, लेकिन ना मैं जो पेस मेकर लगा है ना कुछ। मैं पूरे इंडिया में घूमता हूँ, चाहे एरोप्लेन हो, चाहे ट्रेन हो, चाहे कोई सी भी सवारी हो, पहाड़ों पर भी चढ़ जाता हूँ दौड़ के। लोग अचंभा करते हैं कि आपका दिल इतना कमज़ोर है, आप फिर भी ऐसा कर रहे हैं। तब मैं कहता हूँ कि मैं परमेश्वर को धन्य कहता हूँ। Praise the Lord. आज भी मेरी हार्ट बीट 44 है, सिर्फ 44, जबकि 72 से 100 तक होती है, लेकिन मेरी हार्ट बीट कितनी है? चवालीस, चवालीस सिर्फ। ये 1989 से है। मैं जीवित हूँ, सही सलामत हूँ, सुरक्षित हूँ प्रभु के हाथों में। तो वो कहता है कि वही तो तेरे सब रोगों को चंगा करता है। उसने मेरे रोग को भी चंगा किया। अगर आपने मेरी गवाही नहीं सुनी है तो अभी देख लीजिएगा, आप मेरे लाइब्रेरी में जाइए, सबसे ऊपर मेरी गवाही है और वहाँ पर आपको गवाही मिल जाएगी। और आगे लिखता है चार आयत में, वही तो तेरे प्राण को नाश होने से बचा लेता है। मेरे प्राण को बचाया ना नाश होने से, तो मैं क्यों नहीं धन्य कहूँ उसको? क्यों नहीं मेरा मन परमेश्वर को धन्य कहे? क्यों इसमें व्यर्थ बातें रहे?
इसमें सिर्फ परमेश्वर की धन्यवादी हो, क्योंकि दाऊद अपने मन से बातचीत कर रहा है और हमें ये सारी बातें बता रहा है। अपने मन से कह रहा है कि वही तो है जो तेरे सब रोगों को चंगा करता है, वही तेरे प्राण को नाश होने से बचा लेता है और तेरे सिर पर करुणा और दया का मुकुट बांधता है। और आगे लिखा है, वही तो तेरी लालसा को उत्तम पदार्थों से तृप्त करता है, जिससे तेरी जवानी उकाब की नाई नई हो जाती है। Praise the Lord. उकाब की नाई नई हो जाना एक अनोखी बात है। इसके ऊपर मैंने एक वीडियो बनाया है, आप मेरी लाइब्रेरी में सर्च कर सकते हैं उकाब के बारे में। दो एपिसोड हैं उसके, दो बार दो भागों में मैंने उस वचन को दिया है, तो आप देख सकते हैं उकाब के बारे में। और आगे लिखा है कि यहोवा सब पिसे हुओं के लिए धर्म और न्याय के काम करता है, सब पिसे हुओं के लिए। तो अपने मन से बातचीत करें और उससे कहें कि बस केवल सिर्फ परमेश्वर को धन्य कहता रहे। ये काम जब हमने कर लिया तब परमेश्वर हमें ऊंचा उठाएगा, स्वर्गीय स्थानों में बैठाएगा, हमें सुरक्षित रखेगा, हमें आशीषित करेगा और अपनी महिमा के लिए, अपने नाम के लिए हमें इस्तेमाल करके बहुत से लोगों के लिए हमें उद्धार का कारण बना देगा। Praise the Lord. परमेश्वर इन वचनों के द्वारा हम सबको आशीष दे। तो ध्यान दीजिएगा इस बात के ऊपर कि अपने मन से बातचीत करें और दाऊद की तरह कहें, हे मेरे मन, यहोवा को धन्य कहें। Praise the Lord. इस वचन को शेयर कीजिए ताकि और भी लोग इन बातों को जान सकें, और लिख दीजिए नीचे कमेंट सेक्शन में कि प्रभु तेरा धन्यवाद कि मैं जीवित हूँ। Praise the Lord. मैं आपसे गुजारिश करता हूँ कि मेरा एक और चैनल है जिसका नाम है ट्रू पल्स। आज उसमें सवाल है कि संत पौलुस ने भी एक युवक को जीवित किया था, उसका नाम क्या है? कमेंट सेक्शन में जाकर, सॉरी डिस्क्रिप्शन में जाकर आप उस लिंक को क्लिक कीजिए और जान लीजिए पंद्रह सेकंड में उस व्यक्ति का नाम। मेरे साथ मेरी मुहिम में शामिल हो जाइए। जिद है सच को फैलाने की। बहन रेखा को आप फ़ोन करते रहिए, बहुत सारी गवाहियाँ आ रही हैं, बहुत सारी गवाहियाँ मेरे पास फ़ोन में हैं। मैं उसका वीडियो आज बनाऊंगा ताकि मैं कल उसे अपलोड कर सकूं। आप देखिएगा, आशीषित होइएगा और प्रभु के अद्भुत कामों को देखिएगा। Praise the Lord. यदि अभी तक आपने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया और नए हैं आप मेरे इस चैनल पर, तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबाइए ताकि नया वीडियो आपको तुरंत मिल जाए। मेरे वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट सेक्शन में आकर मुझसे ज़रूर बातचीत कीजिए। Praise the Lord. आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलूंगा एक नए संदेश के साथ एक नया वीडियो लेकर। तब तक के लिए मुझे आज्ञा दीजिए, लेकिन अपना और अपनों का ख्याल रखिए और अपने मन से बातचीत करते रहिए और कहिए कि परमेश्वर को धन्य कहे। Praise the Lord.